नमस्कार दोस्तों, Bikewala Subinay में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि TVS XL heavy duty वाला जो मेरा moped है, इसे जब मैं फाइनेंस में ख़रीदा था तो क्या कुछ मेरा आपका कॉस्ट बैठा और अब डाउन पेमेंट देने पर और उसके बाद इंस्टॉलमेंट में क्या कुछ आपका कॉस्ट बैठता है। और अगर आप इस टाइप का गाड़ी को सेकेंड हैंड में परचेस करना चाहते हैं तो कितना रुपया देना आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, कितना रुपया आपको देना चाहिए, इसके हिसाब से मैं आज का टोटल वीडियो बनाऊंगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आपको लगता है कि ये आपका BS6 के गाड़ी के हिसाब से नहीं है तो मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों कि ये जो वीडियो है आप कोशिश कीजिएगा पूरा देखने का या डिटेल जानकारी लेने का, क्योंकि आपको अगर फर्स्ट टाइम गाड़ी खरीदना चाह रहे हैं इस टाइप का moped, आपको एक आइडिया लग जाएगा। बाकी मैं एक एक के बाद एक बाकी जो बाकी गाड़ियों का जो मॉडल है जैसे winner edition कंफर्ट, उसके बारे में भी मैं टोटल कितना कुछ कॉस्ट बैठता है और फाइनेंस या लोन में लेने पर क्या कुछ लगता है, मैं इसके बारे में इंफॉर्मेशन देता रहूँगा, क्योंकि मेरा जो चैनल है TVS XL बारे में ही है। तो चलिए आपका चालू करते हैं वीडियो को। सो गाइस, अभी मेरे सामने आपका एक टोटल आपका चार्ट है जिसमें आपका इसमें दिया गया है कि मेरा TVS XL heavy duty का है, उसमें फाइनेंस क्या कुछ मुझे लगा था तब के टाइम में, जो कि मैं आपका 2013 में गाड़ी ख़रीदा था और अभी फ़िलहाल आपका 2022 हो गया है। इतना दिन तक मैं गाड़ी को यूज़ कर रहा हूँ, आपका TVS XL heavy duty वाला जो मेरा moped है BS3 का वर्जन। तो इसमें आपका दो टाइप का जो फाइनेंस के बारे में है मैं आपको आज बताऊँगा, एक दो साल वाला है और आपका एक वन ईयर का है। तो दो साल वाला टर्म्स में मैंने जो आपका किया था, मैं एक साल का नहीं लिया था, दो साल का लिया था, जिसमें कि मुझे इंस्टॉलमेंट भी है, जो कि मेरा थोड़ा जो आपका इंस्टॉलमेंट का जो किस्त है, किस्त भी आपका ज़्यादा लगा था और इसमें इंटरेस्ट भी आपका ज़्यादा लगा था। तो आपका यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आप डाउन पेमेंट बीस हज़ार का करते हैं, जो कि मैंने भी किया था बीस हज़ार का डाउन पेमेंट, अभी तो आपका ये गाड़ी नहीं मिलेगा तो इसके हिसाब से आपका अलग बैठेगा, वो मैं लास्ट में आपको बता दूंगा। तो मान के चलिए मैं आपका बीस हज़ार का डाउन पेमेंट मैं किया था तब के टाइम में, तो इंस्टॉलमेंट मुझे यहाँ बैठा था आपका दो साल के हिसाब से साढ़े आठ सौ रुपया करके, जो कि मुझे चौबीस महीने तक का आपका भुगतान करना था। तो इसमें आपका क्या हुआ कि बीस हज़ार चार सौ रुपया इसमें आपका एक्स्ट्रा ऐड हुआ, साढ़े आठ सौ करके चौबीस, मतलब बीस साढ़े आठ सौ गुना चौबीस, मतलब इसमें आपका बीस हज़ार चार सौ रुपया और आपका डाउन पेमेंट लगता है बीस हज़ार रुपया। तो यहाँ पर गाड़ी का अगर एक्चुअल वैल्यू आपका आता है चौंतीस हज़ार सात सौ रुपया, मतलब जिस गाड़ी का एक्चुअल कॉस्ट है अगर आप कैश में ख़रीदते हैं तो, और फाइनेंस में अगर आप इसको लेते हैं तो फाइनेंस में आपका जो टोटल वैल्यू निकलता है आफ्टर कंप्लीटेशन, मतलब जो टोटल आपका जो अगर गाड़ी का टोटल इंस्टॉलमेंट जब कंप्लीट हो जाएगा तब आपको यहाँ पर बैठेगा चालीस हज़ार चार सौ रुपया, मतलब बीस हज़ार रुपया और बीस हज़ार चार सौ रुपया, मतलब साढ़े आठ सौ करके जो आपका इंस्टॉलमेंट दे रहे थे उसका चौबीस महीने तक, मतलब बारह या बारह एक दो साल तक आपका भरने के बाद टोटल आपका कॉस्ट मिलाकर बैठता है चालीस हज़ार चार सौ रुपया। तो आपको यहाँ पर डिफरेंस जो है मतलब चौंतीस हज़ार सात सौ एक्चुअल वैल्यू और चालीस हज़ार चार सौ रुपये जो आफ्टर कंप्लीटेशन वैल्यू आपका ज़्यादा देना पड़ रहा है पाँच हज़ार सात सौ रुपया। ये आप बता सकते हैं आपका जो इंस्टॉलमेंट है, इंस्टॉलमेंट के जो आपका इंस्टॉलमेंट में जो आपका जो इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट का आपका हिसाब बोल सकते हैं, क्योंकि आप ज़्यादा दिन इस जो लोन को है कैरी किए हैं तो इस हिसाब से आपको पाँच हज़ार सात सौ रुपया एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है दो साल के हिसाब से। तो मेरा तो जब आप ख़रीदे थे, मतलब दो साल का जो इंस्टॉलमेंट लिए थे, तब मैं आपको छोटा मोटा काम करता था, तो उसी हिसाब से मैंने ये वाला आपका लेना सोचा। अगर आप मान के चलिए बीस हज़ार से कम का आपका इंस्टॉलमेंट देते हैं, मतलब सॉरी डाउन पेमेंट देते हैं, तो दस या पंद्रह हज़ार का अगर आप मान के चलिए डाउन पेमेंट देता है, दस हज़ार शायद लोग एक्सेप्ट नहीं करता है आपके टाइम में। अगर मान लीजिए आपका गाड़ी का रेट एकदम आपका चालीस हज़ार रुपये के करीब है, मैं पकड़ के चल रहा हूँ, तो फिर भी आपको देखिएगा कि दस हज़ार का डाउन पेमेंट ज़्यादातर एक्सेप्ट नहीं करता। अगर कर भी देता है तो इसमें आपका इंस्टॉलमेंट का जो मात्रा है वो ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसमें आपका जो इंटरेस्ट भी लगता है और इंस्टॉलमेंट में इसमें भी आपका थोड़ा बहुत उसमें आपका बढ़ाई आप देख सकते हैं, आपका थोड़ा ज़्यादा ही लगेगा उसमें, ये बात है। और दूसरा है आपका वन ईयर का जो फाइनेंस है, इसका भी मुझे कैलकुलेशन उसने एक टाइम में दिखाया गया था, जो कि आप पकड़ के चलिए कि यहाँ पर मैंने बीस हज़ार का डाउन पेमेंट अगर मैं करता था उस टाइम में, तो मुझे इंस्टॉलमेंट लगता था एक हज़ार पाँच सौ पचास रुपया करके बारह महीने तक, जो कि आपका गुना करके आता है अठारह हज़ार छः सौ रुपया। और एक्चुअल वैल्यू अगर इस गाड़ी का चौंतीस हज़ार सात सौ रुपया बैठता है, तो फाइनेंस मतलब आफ्टर कंप्लीटेशन मुझे टोटल आपका कॉस्ट बैठता अड़तीस हज़ार छः सौ रुपया। तो इसमें मेरा जो डिफरेंस वैल्यू वहाँ पर आपका आएगा तीन हज़ार नौ सौ रुपये का आपका डिफरेंस वैल्यू आएगा, मतलब इंस्टॉलमेंट में जो आपका इंटरेस्ट लगता है वो तीन हज़ार नौ सौ रुपया मुझे ज़्यादा यहाँ पर इंस्टॉलमेंट भरना पड़ेगा। तो जो भी हो, अगर जो मेरा T V S XL heavy duty है वो मैंने दो ही साल का कंप्लीट किया था और इसमें मुझे जो कॉस्ट बैठा है मैंने आपको टोटल बताया। अब आपको मैं और एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दे रहा हूँ। अगर मान के चलिए गाड़ी अगर आप ख़रीदते हैं, ये गाड़ी सेकंड हैंड अगर आप, आप परचेस करते हैं, तो गाड़ी का टोटल कंडीशन और आपका पेपर वर्क के हिसाब से आपका दाम बैठे बैठता है। अगर मान के चलिए इस टाइम में अगर आप गाड़ी खरीदते हैं तो मिनिमम आपका बीस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार तक का रुपया इस गाड़ी के लिए एनफ है दोस्तों। मैं तो आपको बोलूँगा कि अगर आप पंद्रह से बीस हज़ार रुपया में गाड़ी आपको निपटा सके, अगर आप टोटल पेपर वर्क वगैरह लेकर अगर आप गाड़ी को ले सके, टोटल कंडीशन चेक करके, आपको एक सेकंड हैंड गाड़ी परचेस करने के लिए क्या कुछ कंडीशन आपको मतलब यहाँ पर लगता है, क्या कुछ गाड़ी को ठीक देखना पड़ता है, उसका मैं एक वीडियो भी बना चुका हूँ। आप मेरे चैनल पे जाकर भी देख सकते हैं। मैं टी वी एस गाड़ी का रिलेटेड ही टोटल वीडियो बनाता हूँ जितना भी मॉडल है। तो इसमें आपका बीस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार तक मैं बोला हूँ, पर आपका पंद्रह से लेकर बीस हज़ार में अगर आप निपटा सके टोटल पेपर वर्क और कंडीशन को चेक करके तो ज़्यादा बेटर होगा। इससे ज़्यादा सेकेंड हैंड में इस गाड़ी को देना बेईमानी होगा। और आपके स्टेट के कंडीशन के हिसाब से भी आपका थोड़ा बहुत दाम घट या बढ़ सकता है। जैसे कि मैं पश्चिम बंगाल के में रहता हूँ, तो पश्चिम बंगाल के इस जो मैं जगह है दुर्गापुर के हिसाब से मेरा जो दाम बैठता है तो वही आपका होगा कि यहाँ का जो माहौल है उस सिचुएशन में है जो कैसा कुछ क्या क्या दाम लेता है, तो मैं उसके हिसाब से आपको बताया। आपके स्टेट के हिसाब से शायद घट या बढ़ भी सकता है। अगर आप मान लीजिए साउथ इंडिया के टाइप से हो, वहाँ से आपका टी वी एस एक्सएल का मैन्युफैक्चरिंग हब है, तो वहाँ पे आपका थोड़ा बहुत कम भी हो सकता है। तो यही बात है।
तो आशा करता हूँ आज का ये जो टोटल कैलकुलेशन वाला वीडियो है आपको अच्छा लगा होगा। मैं आपको इन्फॉर्मेटिव जानकारी देने का कोशिश किया। इसी टाइप का और भी वीडियो आगे आने वाले वीडियो में देख सकेंगे इन टी वी एस गाड़ी के रिलेटेड, टी वी एस के सभी मॉडल के रिलेटेड। तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।